गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे। और फिलहाल जो है ना, मैंने बताया था ना पिछले vlog में कि आज भी जाना है मुझे नर्सिंग होम, तो वहीं से निकली हूँ और ग्यारह बज रहे हैं। अब जा रही हूँ थोड़ा नाश्ता खरीदने के लिए। यही आ गया गुप्ता ब्रदर्स, यहीं से नाश्ता खरीदेंगे फिर घर चलेंगे। आज आदि भी स्कूल नहीं गया है तो मैं पहुँच गई, पहले नाश्ता खरीद लेती हूँ। यहाँ पे अलाउड नहीं है कैमरा। नाश्ता खरीद के निकलते हैं फिर मिलते हैं।
नाश्ते में मैंने ख़रीदा क्लब कचौड़ी, साथ में जलेबी, और लेके फिर चलते हैं घर। फिर आपको दिखाती हूँ नाश्ता कैसा है। बहुत टेस्टी होता है गुप्ता ब्रदर्स का कचौड़ी सब्जी वगैरह। और ये देखिए रास्ते की दूसरी तरफ आ गई थी, वहीं से ऑटो मिलता है। ऑटो ले लिया है मैंने, चलती हूँ। तबीयत जो है ना बहुत ख़राब है फ्रेंड्स, दो रातों से नींद नहीं हुई है और सोचिए कैसा लगेगा तबीयत दो रात जागने के बाद। एनीवेज घर पहुँच गई हूँ और ये देखिए यही हम लोगों का नाश्ता है, कचौड़ी सब्जी जलेबी साथ में चाय। और अब इसको खाने के बाद ना थोड़ा लेटूंगी, दो रात जगी हूँ ना, देखूँ नींद आती है कि नहीं, क्योंकि एक दो घंटे ही लेट पाऊँगी। इसके बाद फिर आज डॉक्टर से अपॉइंटमेंट है मेरा भी, तो शाम को निकलना है चेकअप करवाने के लिए। तबीयत की हालत ना बहुत ज़्यादा ख़राब है। और ये देखिए फ्रेंड्स शाम को निकल गई और सोने की कोशिश की थी लेकिन फिर भी नींद नहीं आई, पता है।
हाय फ्रेंड्स, शाम हो गई है, पौने चार बज रहे हैं और अभी फिर से मैं वही नर्सिंग होम की तरफ जा रही हूँ। मेरा चेकअप है आज, अपॉइंटमेंट ले ली थी डॉक्टर से, वही विटामिन डी के लिए। तो चार बजे से मेरा चेकअप का टाइमिंग है और इसके बाद पाँच बजे से नर्सिंग होम में जो पेशेंट को देखने दिया जाता है, तो एक साथ दोनों काम मेरे हो जाएंगे, तो इसीलिए निकल गई हूँ। अभी पंद्रह मिनट बाकी है डॉक्टर से अपॉइंटमेंट के लिए, तो बस वहीं आ गई हूँ नर्सिंग होम की गली में, पास में ही है, जाके वहाँ बैठे, पहले चेकअप हो जाएगा फिर जाके देख के आऊँगी और इसके बाद फिर वापस चलेंगे। पाँव में बहुत दर्द हो रहा है, नींद नहीं हो रही है ना, तो आना जाना डेली ये एक एक्स्ट्रा हो जा रहा है, तकलीफ हो रही है पाँव में। नॉर्मल ऐसे देखिए वॉक कर रही हूँ लेकिन फिर भी दर्द हो रहा है। तो एनीवेज डॉक्टर से चेकअप वगैरह करवा के फिर मिलते हैं।
और ये देखिए नर्सिंग होम में आके बैठ गई हूँ, मेरा नंबर आएगा तो जाऊँगी डॉक्टर के पास। और देखिए यहाँ जब भी आती हूँ ना, कितनी प्यारी एक कृष्ण जी की यहाँ पे मूर्ति है। हर बार मैं आती हूँ तो खुद ही देखती हूँ, आज सोची चलो आप लोगों को भी दर्शन करवाते हैं। देखिए कितना अच्छा है ना, बहुत सुंदर लगता है देखने में।
फ्रेंड्स हो गया डॉक्टर को दिखाना भी और नर्सिंग होम में जो देखने जाना था देख वेख के निकल गई हूँ। और डॉक्टर ने फिर से काफ़ी सारे ब्लड टेस्ट वगैरह लिखे हैं, ई सी जी लिखे हैं, तो अभी जा रहे हैं। ई सी जी जो है वो अभी करवा लेंगे, ब्लड टेस्ट तो अभी नहीं हो पाएगा, एम्प्टी स्टमक की बात है। तो अभी हम जा रहे हैं ई सी जी करवाने के लिए।
रहिए कंटिन्यू, देखते हैं आगे क्या होगा। बहुत सारी दवाइयाँ लिख दी हैं, फिर से इतना इतना खर्च होगा और क्या ही करूँ। तो चलिए पहले ईसीजी करवा लेते हैं।
और ये देखिए जे एम डी नाम का है एक हमारे यहाँ, तो वहीं पे ईसीजी करवाने आई हूँ। लेकिन इसमें एक बिल्डिंग में बिल पेमेंट होता है और इसके बाद दूसरे बिल्डिंग में जाके ईसीजी होना है। तो पैसे मैंने दे दिए और अब उसी के बगल में दूसरी वाली बिल्डिंग है, वहाँ जा रही हूँ जहाँ पे होनी है ईसीजी। ये देखिए जे एम डी नाम का है हमारे यहाँ फूल बगान में, तो यहीं पे सामने पड़ता है ना, तो इसीलिए यहीं आ जाती हूँ करवाने के लिए, इजी रहता है, घर के करीब है।
फ्रेंड्स हो गया ईसीजी भी और अब जा रहे हैं घर, तो घर जाके मिलते हैं।
तबीयत इतनी ख़राब है ना फ्रेंड्स, और अब तो टेंशन भी हो रहा है, पता है कि फिर से इतना सारा पैसा खर्च करना पड़ेगा दवाइयों में, और दुनिया भर का टेस्ट लिखेंगे डॉक्टर, तो अब टेंशन हो रहा है सच कहूँ तो, कि इतना खर्च होने के बाद ठीक नहीं हुई और फिर से सब कुछ खर्च करना है।
फ्रेंड्स घर आ गए, आते हुए मोमो लेके आए थे तो वो हम लोगों ने खाया, लेकिन मैं भूल गई लेना उसका फ़ोटो। एनीवेज आने के बाद फिर फ्रेश हुए, नहाए, क्योंकि हॉस्पिटल से आने के बाद तो नहाना ज़रूरी है। और नहा वहा के अभी बैठी हूँ, क्या बोलूँगी, फिर से सारी मेडिसिन शुरू कर दी है डॉक्टर ने, जो पहले वाली ही सेम और प्लस उसमें कुछ और एक्स्ट्रा भी। तो बहुत सारी दवाइयाँ अब दिन भर खानी है। ईसीजी हो गया, ईसीजी का जो रिपोर्ट है वो कल दिखाना है डॉक्टर को, कल रिपोर्ट मिलेगा। इसके बाद फिर जो ब्लड टेस्ट वगैरह है वो भी करना है। तो खर्च फिर से शुरू होगा। सोचिए तीस हज़ार रुपये खर्च कर चुकी थी इतने दिनों से अपने ट्रीटमेंट पे, फ़ायदा कुछ हुआ नहीं। दवाई बंद होते ही फिर से तबीयत पहले जैसी ही हो गई, उल्टा और ज़्यादा ज़्यादा बिगड़ गई है। बाकी बहुत सारी ऐसी तकलीफ़ें आ गई जो पहले नहीं भी थी। तो परेशान हूँ, बहुत ख़राब लग रहा है। पता है कि इतने पैसे वेस्ट गए और अभी फिर से सेम सारी दवाइयाँ शुरू हो रही है और खर्च भी शुरू हो गया। जाहिर सी बात है, सात सौ रुपये का लग गया डॉक्टर का फीस, इसके बाद डेढ़ हज़ार की दवाई और फिर ईसीजी तो खैर ढाई सौ का हुआ। और मैं पूछ के आई हूँ ब्लड टेस्ट का क्या प्राइस है, तो साढ़े तीन हज़ार का ब्लड टेस्ट है। तो सोचिए अब ये फिर से सारी चीज़ें शुरू हो रही है, इतने इतने खर्च होंगे। और अब लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि फिर से ट्रीटमेंट के बाद ठीक हो जाऊं और ट्रीटमेंट बंद होते ही फिर बिगड़ गई तबीयत, तो फिर क्या होगा। इतना इतना रुपया मेहनत से अर्न किया हुआ सब मतलब डॉक्टर के पीछे, दवाइयों के पीछे जाता है ना तो अच्छा नहीं लगता है, तो मूड ख़राब लग रहा है बहुत कि फिर से सारी दवाइयाँ ख़रीदनी पड़ी। और दवाई वगैरह सब ले आई हूँ ख़रीद के। ये देखिए इतना सारा फिर से अभी हो गया है, अभी पता नहीं और कितना मिलता रहेगा दवाई, कोई ठिकाना नहीं है। तो मैं कम कम लाई हूँ, मतलब दो तीन महीने के लिए इस तरह से कंटिन्यू हो गया है। और डॉक्टर ने कहा है बिना बताए दवाइयाँ बंद भी नहीं करने के लिए, तो कंटिन्यू खानी है अभी ये दवाई सब। तो यही है फ्रेंड्स, चलिए vlog ख़त्म करते हैं और जा रही हूँ, थोड़ा सा लेटूंगी, बहुत थकान सी लग रही है, पता नहीं क्यों, तबीयत एक्चुअली ठीक नहीं है ना, नींद पूरी नहीं हो रही है, दो दो रातों से जगी हुई, तो कैसा ही लगेगा तबीयत, है ना। तो देखते हैं, थोड़ा सा लेटे, अगर नींद आती है तो अच्छी बात है, और नहीं आएगी तब तो कुछ उपाय भी नहीं है। आज दवाइयाँ खाऊंगी, हो सकता है नींद आ जाए रात को, देखा जाए क्या होगा। नींद की दवाई भी दी है डॉक्टर ने, डिप्रेशन के लिए दवाई दी है, एंटीबायोटिक भी कुछ है, सब काफ़ी सारी दवाइयाँ हैं, कैल्शियम है, बहुत सारी, और बाकी तो कितना कुछ है जो मुझे पता ही नहीं क्या क्या चीज़ की दवाई है। तो एनीवेज खाऊं, उसके बाद देखूं अगर आज रात को सो पाती हूँ कि नहीं। तो चलिए vlog यहीं ख़त्म करते हैं और कल मिलूँगी फिर एक नए vlog के साथ। अच्छा हाँ, आप लोगों को वो भी बता दूं कि मैं जो बोल रही थी नर्सिंग होम जाने वाली बात, तो एक्चुअली मेरे भाई का ही एक छोटा सा ऑपरेशन हुआ था गॉल ब्लैडर में, तो अभी ठीक है, वो ऑपरेशन हो गया अच्छे से। और ये vlog जब आप लोग देखेंगे तब तक वो घर भी आ चुका होगा, मतलब डिस्चार्ज हो गया होगा। यानी कि आज सैटरडे है ना, सैटरडे को सुबह को ही उसका डिस्चार्ज हो गया, तो वो घर चला गया है, अच्छे से है अभी, ठीक है, कोई ऐसे घबराने वाली बात नहीं है। तकलीफ़ हुई थी उसको बहुत, पहले दिन ऑपरेशन के बहुत ज़्यादा दर्द वगैरह हो रहा था, लेकिन अभी ठीक है, तो चिंता वाली कोई बात नहीं, अब घर में रेस्ट में रहेगा, ठीक हो जाएगा। तो बस इसीलिए मैं पहले नहीं बताई थी कि फिर रिलेटिव्स लोगों को पता चलेगा तो फिर ज़्यादा लोग आएंगे तो डिस्टर्ब होता है ना पेशेंट को, जितना आराम मिले ऑपरेशन के बाद उतना अच्छा है, तो बस इसीलिए नहीं बताई थी, तो आज बता दिया आप लोगों को। तो चलिए vlog जो है यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलूँगी कल एक नए vlog के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a good day.